दो दिन पहले हमने एक आंसर लर्न किया था, लेकिन आज जब किताब खोल करके देखी तो ऐसा लगा ही नहीं कि वो आंसर पहले कभी हमने देखा भी था। कई बार गूगल से हमने इस प्रॉब्लम का सल्यूशन पता करने की कोशिश करी कि गूगल बाबा कुछ तो कर दो इस याददाश्त का, किसी तरीके से हमारी इस मेमोरी को इम्प्रूव कर दो। तो हर बार गूगल ने जवाब में कुछ ऐसे एग्जॉटिक फ्रूट्स गिना दिए जो कि मार्केट में थाउजेंड रुपीज़ पर केजी के रेट से बिकते हैं। तो जितने तेज़ी के साथ हमने गूगल खोला था उतने ही तेज़ी के साथ उसको हम बंद भी कर देते हैं। तो क्या आप भी ऐसी ही एक प्रॉब्लम से सफ़र करते हो, स्पेशली एग्ज़ाम टाइम में जब सिलेबस बहुत सारा होता है कवर करने के लिए, याद रखने के लिए, आंसर्स बहुत सारे होते हैं लर्न करने के लिए, तो क्या आप भी ऐसे ही प्रॉब्लम से सफ़र करते हो? ऐसा नहीं है कि पढ़ने नहीं बैठते, पढ़ने बैठते हैं हम और बाकायदा आंसर्स को लर्न करने की कोशिश भी करते हैं, लेकिन पता नहीं क्या होता है कि जो याद किया है वो हम भूलते जाते हैं। वही वाली बात हो जाती है कि आगे पाठ और पीछे सपाट, कि आगे आगे का पढ़ते जा रहे हैं और जो पीछे पढ़ा हुआ है वो हम भूलते जा रहे हैं। तो क्या आप भी ऐसी ही प्रॉब्लम का एक अल्टीमेट सोल्यूशन चाहते हो? तो अगर आप चाहते हो तो आप बिल्कुल सही जगह पहुँचे हो। आज मैं आपके साथ कुछ ऐसी टिप्स शेयर करने जा रही हूँ जिससे कि आप अपनी मेमोरी को बहुत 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 इम्प्रूव कर सकते हो। यानी कि जो आपकी मेन प्रॉब्लम है ना कि याददाश्त हमारी अच्छी हो जाए, उस याददाश्त को कैसे अच्छा करना है उसके लिए मैं कुछ टिप्स आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पर आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि magnet brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि magnet brains आप सब तक पहुंचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहां पर हम कुछ ऐसे टिप्स देखेंगे जिससे कि हम अपनी मेमोरी को बहुत शार्प और बहुत इम्प्रूव कर सकते हैं। ठीक है, चलो तो फिर इस सेशन को हम एकदम प्रॉपरली स्टार्ट करते हैं। अब देखो, ऐसा है कि सेशन को एकदम प्रॉपरली स्टार्ट करने के पहले मैं आपके साथ एक छोटी सी बात शेयर करना चाहती हूँ कि जब भी हमें अपने किसी गोल को अचीव करना होता है, राइट, तो उसके लिए हमें पाँच छः जो है ना स्टेप्स लेने पड़ते हैं, उनको फॉलो करना पड़ता है। फॉर एग्जाम्पल, आपने आज डिसाइड किया है कि भाई हमको ना बॉडी शॉडी बनानी है, कैसे बनाएंगे, तो जिम जाएंगे। अब आपने जिम ज्वाइन तो कर लिया, लेकिन क्या आप जिम जा कर के एक ही एक्सरसाइज करते जाते हो क्या कि बॉडी बनानी है, बाइसेप्स और ट्राइसेप्स, सिक्स पैक एब्स बनाने हैं, तो क्या उसके लिए आप केवल एक ही एक्सरसाइज करते रहते हो कि आपको आपके जिम इंस्ट्रक्टर ने बोला है कि पुशअप्स करो, टमी जो है अंदर चली जाएगी, ठीक है, तो आप लगे पड़े हो पुशअप्स करने में, एक दिन कर लिया, दो दिन कर लिया, एक हफ्ते कर लिया, एक मंथ कर लिया, तो क्या सिर्फ पुशअप्स करने से ही किसी की बॉडी बन जाती है क्या? सिक्स पैक एब्स बन जाते हैं क्या? नहीं। बॉडी बनानी है तो इसके लिए हम अलग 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 एक्सरसाइजेस करते हैं। ठीक वैसे ही जैसे कि मैंने आपको बताया कि अगर एक गोल आपको, एक टारगेट आपको अचीव करना है तो उसके लिए पाँच छः स्टेप्स होते हैं जिसको कि आप फॉलो करते हो, जिस पे कि आप चलते हो और तब जा कर के एक जो आपका टारगेट है, जो गोल है, वो आप अचीव कर पाते हो। तो ठीक वैसे ही अगर आपने अपनी मेमोरी को इम्प्रूव करना है, याददाश्त को अच्छा बनाना है, तो याददाश्त को अच्छा बनाने के लिए कुछ इंपॉर्टेंट स्टेप्स होते हैं। उन सभी स्टेप्स को अगर आप फॉलो करोगे बहुत सिंसेरिटी के साथ तो डेफिनेटली आपकी मेमोरी इम्प्रूव होने से कोई नहीं रोक सकता। मार्क माय वर्ड्स, कोई नहीं रोक सकता। ठीक है, तो अगर आप ये जानना चाहते हो, अगर आप ये जानने के लिए एक्साइटेड हो कि भाई क्या हैं ऐसे टिप्स, क्या हैं वो ऐसे स्टेप्स जिनको हम फॉलो करके अपनी इस कमज़ोर याददाश्त को अच्छा कर सकते हैं, मेमोरी को इम्प्रूव कर सकते हैं, तो चलो मेरे साथ बताती हूँ मैं। ओके, तो अब हम आ जाते हैं पहली स्टेप के ऊपर, जिसे फॉलो करना बेहद ज़रूरी होता है। देखो ऐसा है कि आज के इस सेशन में मैं आपको जो भी स्टेप्स बता रही हूँ वो सभी स्टेप्स फॉलो करना बेहद ज़रूरी है। जैसे कि मैंने आपको देखो पहले ही बता दिया, डिस्क्लेमर मैंने आपको पहले ही दे दिया है कि किसी भी गोल को अचीव करने के लिए जो पाँच छः स्टेप्स होती हैं वो सारी परफॉर्म करनी पड़ती हैं। तो आज के इस सेशन में मैं आपको जो भी टिप्स, जो भी स्टेप्स मैं आपको बता रही हूँ मेमोरी को इम्प्रूव करने के लिए, वो सारी आपको सिंसेरिटी के साथ परफॉर्म करनी पड़ेगी, तब आपकी जो मेमोरी है वो बढ़िया हो जाएगी। कोई नहीं रोक सकता, कोई भी नहीं रोक सकता। ठीक है, चलो फर्स्ट है understand the importance of sleep. देखो ऐसा है कि नींद से किसे प्यार नहीं होता। मुझसे पूछो, मुझे तो नींद से बड़ा प्यार है। मतलब मुझे अगर कोई बोले कि ये काम मत करो, सो जाओ, तो मैं सो जाऊंगी, क्योंकि मुझे नींद से इतना प्यार है। और एंड I am sure कि आप में से भी ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स होंगे जिनको नींद से बड़ा प्यार है। प्यार तो है, लेकिन कहीं ना कहीं जब कोई इम्पॉर्टेंट चीज़ आती है हमारे सामने तो हम नींद को सबसे साइड में पुश कर देते हैं कि तुम वहाँ रहो। जैसे कि घर में किसी की शादी है, कोई आप बोल सकते हो कि सेलिब्रेशन है, है ना, तो बहुत सारा काम होता है भाई, शादी होती है, सेलिब्रेशन होता है, तो बहुत सारा काम होता है। तो हम क्या करते हैं, काम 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 करते रहेंगे और नींद को पीछे छोड़ देंगे कि रात में एक बजे सो रहे हैं और सुबह छः बजे से उठ रहे हैं काम करने के लिए। क्यों भाई, शादी है भाई, तो शादी वाले घर में काम तो होता है। तो क्या करा, काम आपके सारे हो रहे हैं, आप खा भी रहे हो, आप सारे काम भी कर रहे हो, सब कुछ कर रहे हो, लेकिन नींद उसको साइड में रख दिया। असाइनमेंट सबमिट करना है, असाइनमेंट सबमिट करने के लिए आपको तीन दिन दिए गए थे, लेकिन तीनों दिन आपने क्या करे हैं, बहुत ही खूबसूरती के साथ सक्सेसफुली वेस्ट कर दिए हैं। अब आपके पास बची है एक रात, तो आपने सोचा कि ठीक है ना, आ, स्कूल से आकर के सो जाएंगे, क्या बड़ी बात है, असाइनमेंट सबमिट करना ज़रूरी है। तो रात भर आपने क्या करा है, असाइनमेंट बनाया है। सुबह आप सोए नहीं हो रात में, सुबह उठे, मतलब सुबह जो है स्कूल गए हैं, उठता तो वो है जो सोता है, आप तो सोए नहीं हो, ठीक है, और सुबह स्कूल गए हैं और असाइनमेंट जो है टीचर को सबमिट कर दिया। और इसके बाद में आपने सोचा कि ठीक है ना, दिन भर तो पढ़ा है, स्कूल से आकर के सो जाएंगे। आप स्कूल आए हो, स्कूल से मतलब वापस आए हो, खाना पीना खाया, थोड़ा बहुत आपने रेस्ट किया, इसके बाद में ट्यूशन या कोचिंग का टाइम हो गया, फिर चले गए कहाँ, घर से बाहर। तो हुआ क्या, चाहे कुछ भी हो रहा हो, चाहे आपके घर में शादी हो, फंक्शन हो, कोई फेस्टिवल हो, कोई आपकी पढ़ाई लिखाई हो, असाइनमेंट प्रोजेक्ट सबमिट करना हो, सबसे पहले आपने किया क्या, उन कामों को करने के लिए जो सबसे ज़रूरी चीज़ है उसी को आपने पीछे छोड़ दिया कि अरे तुम हटो साइड में यार। और फिर इसके बाद में आपको रियलाइज़ हुआ कि यार दिन भर तो हमने वेस्ट कर दिया, यहाँ वहाँ हमने जो है ना वेस्ट कर दिया, यहाँ यहाँ घूमे वहाँ घूमे, अब अगले दिन तो जो है पेपर है, पेपर के लिए हमने कुछ तैयारी करी नहीं है, कोई बात नहीं, रात तो है, अब बैठे हैं रात में पढ़ने के लिए, और क्या हो रहा है, ऐसी हालत हो रही है। ऐसा नहीं है पढ़ने का मन था और पढ़ने की मजबूरी भी थी, क्यों, क्योंकि अगले दिन पेपर था ना, तो पढ़ना तो पड़ेगा, तो पढ़ने के लिए बैठे हैं और ऐसी हालत हो रही है। तो आपको क्या लगता है ऐसी हालत में अगर आप एक आंसर भी याद करते हो तो क्या वो अगले दिन तक याद रह पाएगा? अगला दिन छोड़ो, अगली सुबह तक याद रह पाएगा? नहीं रह पाएगा। अब बताइए, ये सभी के साथ होता है, ऐसा नहीं कि एक पर्टिकुलर बच्चे के साथ हो रहा है या किसी के किसी एज ग्रुप के साथ हो रहा है ना, ये सबके साथ होता है। एंड ऑनेस्टली कभी ना कभी ये चीज़ मैंने भी करी है कि हाँ भाई घर में शादी है तो मैंने जो है ना सोचा कि नींद बाद में मैं सो जाऊंगी, अभी तो काम ज़रूरी है ना। तो जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है स्लीप, उसी को हमने पीछे छोड़ दिया। और जब नींद को ही हम पीछे छोड़ देंगे तो फिर जो ये जो हमारा ब्रेन है, जो डब्बा है, आप इसको ऐसे समझ सकते हो कि हम एक डब्बे के अंदर सामान डालना चाह रहे हैं। डब्बा क्या है, हमारा ब्रेन, और सामान क्या है, आंसर्स। तो हम कर क्या रहे हैं, हम डब्बे के अंदर सामान डालना चाह रहे हैं, ब्रेन के अंदर आंसर्स डालना चाह रहे हैं, लेकिन ब्रेन तो थका हुआ है ना, कहाँ गया ये ब्रेन, ये ब्रेन थका हुआ है हमारा।
मतलब कि जो जिस डब्बे में आप चीज़ें भरना चाह रहे हो वो डब्बा ही कैसा है, टूटा हुआ है, वो डब्बा ही टूटा हुआ है, तो अगर आप उसमें सामान डालना चाहोगे भी तो वो सामान बाहर निकल आएगा ना। ऊपर से डालोगे सामान, डब्बे के नीचे से सामान बाहर निकल आएगा। जब आपका ब्रेन ऑलरेडी एग्जॉस्टेड है, बहुत थका हुआ है, उसमें आप आंसर्स जो है फीड करना चाह रहे हो, ट्रस्ट मी ये आंसर्स आपको याद नहीं रहेंगे, आप भूल जाओगे। अगले मॉर्निंग तक आंसर्स आपको याद रहे तो आपके लिए बड़ी अचीवमेंट होगी कि हाँ ठीक है, अगले दिन एग्जाम था, रात में पढ़ाई करी थी, सुबह जाकर के लिखा है, लिख तो आए, लेकिन दो तीन दिन बाद उन्हीं आंसर्स को देखने बैठोगे तो कुछ याद नहीं रहेगा। क्यों? क्योंकि टूटे हुए डब्बे में सामान डाला था, थके हुए ब्रेन में आंसर्स डाले थे, तो कहाँ तक जो ब्रेन है वो बेचारा रिटेन करेगा। Recommended hours of sleep for teenagers is eight to nine hours. जिस एज में अभी आप हो, है ना, टीनेजर्स हो बेसिकली आप लोग, और टीनेजर्स के लिए रिकमेंडेड स्लीपिंग आवर्स कितने होते हैं, तो आठ से नौ घंटे की स्लीप होना मस्ट है। आप बोलोगे कि मैम आठ से नौ ये क्या बोल दिया, हम तो सात घंटे से ज़्यादा सोते ही नहीं है, और एग्जाम टाइम में तो पाँच घंटे नींद हो जाए वही बड़ी बात होती है। अब देख लो जितना सोने की ज़रूरत है। एक बात बताओ, आप कब तक खाना खाते हो? जब तक कि आपका पेट नहीं भरता। जब आपका पेट भरता है तभी आप खाना जो है ना छोड़ते हो कि हाँ पेट भर गया, हो गया, अब अब और नहीं खा सकते, इतना काफ़ी है, इतना सफिशिएंट है। तो नींद का भी तो यही होना चाहिए ना कि जब तक आपकी नींद पूरी नहीं हो रही है आठ से नौ घंटे की, तब तक आपको सोना ही है। लेकिन हम क्या करते हैं, हम अपना दिमाग चलाते हैं कि ना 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 ना, जितना हम चाहेंगे उतना ही हम सोएंगे। तो फिर ब्रेन भी ये करेगा कि जितना हम चाहेंगे उतने ही आंसर्स हम रिटेन करेंगे, बाकी भूल जाएंगे। आगे पाठ पीछे सपाट। अगर आप अपनी मर्जी चलाओगे तो जो ब्रेन है आपका वो अपनी मर्जी चलाएगा, सीधी सी बात है। आप अगर बोल रहे हो कि नहीं हम आठ से नौ घंटे नहीं सोएंगे, हम केवल पाँच घंटे सोएंगे, काफ़ी है, हाँ ओ हेलो। लेकिन तो फिर ब्रेन भी ऐसी करेगा कि ठीक है दस आंसर तुमने याद करे हैं, मैं तो दो ही रखूंगा, बाकी आठ गए चूल्हे में, मुझे क्या मतलब। तो सब अगर अपनी अपनी मर्जी चलाने लगे तो फिर इसमें नुकसान किसका होगा? हमारे रिपोर्ट कार्ड में जो है सी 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 लिख करके आएगा, अच्छा लगेगा क्या? नहीं। तो during the teenage years sleep benefits brain development and function which enhances. तो बेसिकली जब हम मतलब टीनेजर्स जो होते हैं उनके लिए नींद बहुत इंपॉर्टेंट, नींद तो देखो हर किसी के लिए इंपॉर्टेंट ही है, लेकिन जब हम बात करते हैं टीनेजर्स की तो उनके पास इतनी पढ़ाई होती है करने के लिए, तो स्पेशली अगर मैं टीनेजर्स की ही बात करूं तो उनके लिए जो उनकी नींद है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि स्लीप का बेनिफिट उनको कहाँ मिलता है? ब्रेन डेवलपमेंट में। ब्रेन डेवलप होता है और ब्रेन का प्रॉपर फंक्शन होता है। भाई आप फोन चलाते हो, दिन भर चलाया, दिन भर चलाया, रात तक क्या हुआ, मोबाइल फोन की जो बैटरी है वो भी ड्रेन आउट हो जाती है, फोन जो है आपका हैंग होने लगता है। तो फिर आप क्या करते हो, आपको पता चल जाता है कि भाई ब्रेन जो फोन है उसकी बैटरी निकल गई है पूरी, डिस्चार्ज हो गया है और जो है ना हैंग हो रहा है, तो अब इसको चुपचाप रख देना ही बेहतर होगा। तो ब्रेन का भी तो ये कि दिन भर आपने काम किया, दिन भर आपने काम किया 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 किया, और हुआ क्या अल्टीमेटली कि ब्रेन आपका थक गया बेचारा काम करते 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 करते। अब ब्रेन को ज़रूरत है रेस्ट की। रेस्ट उसको कितना मिलना चाहिए? आठ से नौ घंटे का मिलना चाहिए, लेकिन हम नहीं कर रहे हैं। तो फिर अगर आप ब्रेन को प्रॉपर रेस्ट नहीं दोगे तो ब्रेन अपनी हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी के साथ कैसे काम करेगा? और अगर ब्रेन ने अपनी हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी नहीं दिखाई तो फिर आंसर्स जो है ना नहीं याद रहने वाले। तो इसीलिए टीनेजर्स में आप बोल सकते हो कि जो उनकी स्लीप है वो ब्रेन डेवलपमेंट को बेनिफिट करती है और उसके फंक्शन को, जो कि क्या एनहेंस करता है अटेंशन स्पैन। मतलब कि आप किसी भी चीज़ में जो है ना ज़्यादा देर के लिए कॉन्सेंट्रेट कर पाते हो। कुछ बच्चों को आपने देखा हो कि बहुत चंचल होते हैं। चंचल मतलब कि नॉटी, नॉटी वाले नॉटी नहीं, मतलब कि एक जगह बैठ नहीं सकते हैं। एक जैसे कि मम्मी पापा ने उनको बिठाया पढ़ाने के लिए, एक आंसर याद किया, मैक्सिमम दो आंसर याद किया, इसके बाद में उनको लगता है कि बहुत हो गई पढ़ाई, अब नहीं करनी। तो उसको हम बोलते हैं कि बहुत चंचल है। क्यों? क्योंकि उनका अटेंशन स्पैन ही जो है ना कम होता है। मैक्सिमम वो पंद्रह मिनट के लिए फोकस कर पाते हैं, इसके बाद में उनको लगता है कि अरे यहाँ वहाँ यहाँ वहाँ हम जाएं। तो जब आपका ब्रेन हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी के साथ काम करता है तो अटेंशन स्पैन बढ़ता है, यानी कि आप लंबे समय के लिए किसी चीज़ पे फोकस कर पाते हो, कॉन्सेंट्रेट कर पाते हो। Is that clear? फिर इसके बाद में याददाश्त जो है वो अच्छी होगी। इसके अलावा कॉग्निटिव एबिलिटीज़ भी बढ़ती है। कॉग्निटिव एबिलिटीज़ का मतलब क्या है कि आप चीज़ों को, इंफॉर्मेशन को प्रोसेस कर पाते हो। प्रोसेसिंग के बाद में आप उन चीज़ों को, मतलब कुछ चीज़ों को डिसाइड कर पाते हो। डिसीजन मेकिंग स्किल्स आपकी अच्छी होती हैं। इसके अलावा आपकी रीजनिंग स्किल्स अच्छी होती है। जैसे कि कई बार एग्जाम में जो है ना क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन आया तो क्वेश्चन को प्रॉपरली समझना इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि एग्जाम में जो क्वेश्चन है वो थोड़ा सा अलग लैंग्वेज का आता है, वो लैंग्वेज जो कि आपने शायद उसकी प्रैक्टिस करी नहीं है। तो सबसे पहले तो जो लैंग्वेज है उसको समझना, उसकी प्रोसेसिंग करना, फिर उसका रीज़न क्या हो सकता है, उसका जवाब क्या हो सकता है वो पता करना। फिर इसके बाद में डिसीजन मेकिंग स्किल्स। देखो टीनेजर्स के लिए, स्टूडेंट्स के लिए डिसीजन मेकिंग स्किल्स भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। कैसे? टाइम बहुत कम रह गया है, सिर्फ पाँच मिनट रह गए हैं पेपर को, एग्जाम को ख़त्म होने में, ठीक है। अब उसमें क्या हुआ कि आपके दो क्वेश्चंस रह गए, एक क्वेश्चन था तीन मार्क का और एक क्वेश्चन था पांच मार्क का। एग्जाम खत्म होने में पांच मिनट रह गए हैं और आपके दो क्वेश्चंस बचे हैं, एक तीन मार्क का, एक पांच मार्क का। तीन मार्क का जो क्वेश्चन है वो आपको आता तो है, उसका जवाब आपको अच्छे से आता है, लेकिन आप ये सोचो कि जो पांच मार्क वाला क्वेश्चन है वो हम कर ले। क्यों? क्योंकि वेटेज उसका ज़्यादा है ना, पांच मार्क्स का है। और दिक्कत यह है कि जो पांच मार्क वाला क्वेश्चन है उसका आंसर ठीक से नहीं आता। तो क्या करें, क्या करें, पांच मार्क वाला करें या तीन मार्क वाला करें? बहुत कंफ्यूजन है भैया, क्या करें, किसको चूज करें।
कौन से क्वेश्चन को सॉल्व करें, जो आता है या जो ठीक से नहीं आता, जो ज़्यादा मार्क का है या जो कम मार्क का है, क्या करें। तो ये जो डिसीजन मेकिंग स्किल्स है ना आपकी, जो डिसीजन लेने की जो एबिलिटी है आपकी, ये इम्प्रूव होती है। आपको सही डायरेक्शन देता है ब्रेन कि बेटा तुम इधर जाओ या तुम इधर जाओ। आई बात समझ में? तो ये सब चीज़ें आती है कि इसमें कॉग्निटिव स्किल्स में या कॉग्निटिव एबिलिटीज़ में, कि processing, reasoning, decision making skills, इन सब का एक मिक्सचर होता है कॉग्निटिव एबिलिटीज। तो अगर आपका ब्रेन हेल्दी है, अगर ये ऊपर का डब्बा टूटा फूटा नहीं है, अगर ये ऊपर का डब्बा कैसा है, हेल्दी है, तो फिर ये सारी चीज़ों का फ़ायदा आपको मिलता है। कि ऑब्वियस सी बात है, जब आप टेंथ में होते हो, इलेवेंथ में होते हो, ट्वेल्थ में होते हो, तो काफ़ी लंबे देर के लिए आपको बैठ के पढ़ाई करनी पड़ती है। आधा घंटा एक घंटा बैठ के पढ़ाई करने से कुछ होता नहीं है। तो इतने देर तक अगर आपको सपोज तीन से चार घंटे तक लगातार लग करके पढ़ाई करनी है, तो फिर अटेंशन स्पेन तो ज़्यादा होना चाहिए ना, वरना कैसे काम चलेगा। तो ये सारी चीज़ें आपको तभी मिलेंगी जब आपका ब्रेन हेल्दी रहेगा। ब्रेन हेल्दी कैसे रहेगा? जब आप उसको रेस्ट दोगे। रेस्ट एटलीस्ट आप बोल सकते हो कि आठ से नौ घंटे का होना चाहिए, या अगर आप नौ घंटे आपको ज़्यादा लग रहे हैं, आठ घंटे ज़्यादा लग रहे हैं, तो कम से कम सात घंटे तो दो, उतना तो दो जितना कि जितने की जितने देर में आपका जो ब्रेन है वो क्या हो सके, अपने आप को रिचार्ज कर सके, उतना टाइम तो दो at least. Good sleep helps in maintaining good level of hormones. पहले के टाइम पर टीनेजर्स में स्पेशली हॉर्मोन्स का प्रॉब्लम होता ही नहीं था। थायराइड, आज के टाइम पर, आज के टाइम पर हर एक घर में कोई ना कोई इंसान मिल जाएगा थायराइड का पेशेंट। जो टीनेजर्स हैं, आप ही, आप ही के एज ग्रुप के जो बच्चे हैं, कई बच्चों में थायराइड की प्रॉब्लम देखी जाती है। ऐसा क्यों हो रहा है? ये हार्मोनल इम्बैलेंस क्यों हो रहा है? लड़कियों में जो है ना, जो उनकी मेंस्ट्रुअल साइकिल है वो डिस्टर्ब होती है, पीरियड्स टाइम पे नहीं आ रहे, ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि जो एक नेचुरल साइकिल है ना हमारी बॉडी की, कि हाँ इतने घंटे से इतने घंटे तक सोना है, वो पूरी डिस्टर्ब चल रही है। अगर नेचुरल साइकिल बॉडी की डिस्टर्ब होगी तो जो हॉर्मोन्स होंगे ना वो भी ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऐसे क्या करेंगे, डांस करेंगे। और अगर हॉर्मोन्स ने अपना डांस शुरू कर दिया तो let me tell you one thing, वो हमारे लिए देखना अच्छा नहीं होगा, क्योंकि कई सारे हार्मोनल, अ, इम्बैलेंसेस या डिसऑर्डर्स हमारी बॉडी में देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो अच्छी नींद से क्या होगा, हॉर्मोन्स भी कंट्रोल में रहेंगे। Good sleep leads to excellent mental health so that you can say goodbye to anxiety, depression, overthinking etcetera. भाई देखो, नींद पूरी नहीं होती है ना, नींद अभी हम बहुत थके हुए हैं, दिमाग बहुत थका हुआ है, और फिर भी हम क्या कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। और फिर जब काम हो गया हमारा अल्टीमेटली, जब हमारी पढ़ाई हो गई अल्टीमेटली, फिर इसके बाद में हम लेटे हैं सोने के लिए। अब लेट तो गए हैं, लेकिन क्योंकि नींद का टाइम निकल चुका है, है ना, ब्रेन ऑलरेडी थका हुआ है, तो अब क्या होगा, ओवर थिंकिंग शुरू हो जाएगी कि यार ऐसा होता तो कैसा होता। जो सिनारियो, जो सीन्स हमारी लाइफ में नहीं हुए हैं, हम वो भी जो है ना सोचने लग जाते हैं, पता नहीं क्यों, अजीब अजीब गरीबों तरीके से। इसके अलावा डिप्रेशन होता है, एंजाइटी होने लगती है कि दोस्त का फ़ोन आया कि उसने बोला कि भाई मेरा तो पूरा सिलेबस निपटा दिया मैंने एक रात में बैठ करके, और आपने सोचा कि यार मैं भी तो पूरी रात जगा हूँ और मेरे तो केवल दो ही चैप्टर्स हुए हैं, वो भी एक अच्छे से नहीं हुआ। तो ये चल क्या रहा है, इतनी इतनी डिप्रेशन, इतनी एंजाइटी कहाँ आती है? ब्रेन में आती है। मतलब कि डब्बे में आप सामान भरना चाह रहे हो लेकिन डब्बे में जगह ही नहीं है। क्यों? क्योंकि डब्बे में ऑलरेडी पहले से कुछ ना कुछ सामान है। तो ब्रेन में आप आंसर्स डालना चाह रहे हो लेकिन ब्रेन में ऑलरेडी क्या है, ओवर थिंकिंग, डिप्रेशन, एंजाइटी, तो फिर आंसर्स कहाँ से आएंगे? तो अगर आप अच्छी नींद लेते हो, इनफ नींद लेते हो, तो इन सब की जगह नहीं होगी ब्रेन में, और जब ब्रेन खाली रहेगा तो खाली जवाब, खाली दिमाग में तो आंसर्स भर सकते हैं ना, ठीक है। फिर इसके बाद में सेकेंड स्टेप क्या होती है, little bit of exercise is must, थोड़ी बहुत एक्सरसाइज। अब मैं आपसे ये नहीं बोल रही हूँ कि भाई आपका एग्जाम टाइम चल रहा है और आप जिम में जाकर के ऐसा टाइम पास करो। मैंने क्या बोला कि little bit of exercise is must, थोड़ी बहुत एक्सरसाइज एग्जाम टाइम में भी ज़रूरी होती है। इसका मतलब ये नहीं है कि जिम में जाकर के ये टाइम पास करो, नहीं, ये करने को मैंने नहीं बोला है। पहली बात तो ये कि आप एक्सरसाइज का जो है ना सिग्निफिकेंस समझो कि क्यों। अगर मैंने बोला कि एक्सरसाइज करो तो क्यों करो? Exercise leads to the release of happy hormones. हमारे बॉडी में कुछ हैप्पी हार्मोन्स होते हैं जैसे कि डोपामिन, सेरोटोनिन, ऑक्सीटोसिन, एंडोर्फिन। अगर मैं बात करूं एंडोर्फिन्स की तो ये नेचुरल पेन किलर होते हैं हमारी बॉडी के। जब भी बॉडी में कहीं पेन या स्ट्रेस होता है ना तो ये रिलीज हो जाते हैं ताकि पेन थोड़ा सा कम हो जाए, स्ट्रेस थोड़ा सा कम हो जाए। डोपामीन की अगर मैं बात करूँ तो ये क्या है, एक न्यूरोट्रांसमीटर है, यानी कि हमारे जो नर्व सेल्स होते हैं, जो हमारे ब्रेन के सेल्स होते हैं ना, वो एक दूसरे से कम्युनिकेट करने के लिए क्या करते हैं, इस डोपामीन को रिलीज करते हैं। तो कई बार आप लोगों ने जिम बॉयज़ को बोलते हुए सुना होगा कि भाई आज तो ऐसा डोपामीन पंप हुआ है कि कुछ पूछो नहीं। डोपामीन कैसे पंप हुआ, है क्या वो? बेसिकली एक हैप्पी हार्मोन है। ये कैसे रिलीज हुआ, ये कैसे पंप हुआ? क्योंकि उन्होंने एक्सरसाइज करी थी। ये सभी के सभी क्या है, मिल करके बनाते हैं हैप्पी हार्मोन्स। ये हैप्पी हार्मोन्स करते क्या है, बेसिकली एक पॉजिटिविटी आपके अंदर लेकर के आते हैं। कई बार आपने ऐसा देखा होगा कि दिन भर जो है ना आप बहुत ही लो फील कर रहे हो कि यार किसी भी काम में मन नहीं लग रहा है ना, मम्मी से भी लड़ाई हो गई, छोटे भाई को भी जो है ना पीट दिया उठा करके, मतलब दिन भर जो है ना इतना वेस्ट गया है कि ना पढ़ने का मन कर रहा है ना किसी चीज़ का मन कर रहा है, बहुत ही बकवास सा दिन गया। लेकिन अचानक से क्या हुआ, शाम को जो है ना आपके किसी फ्रेंड ने बुला लिया कि चल भाई थोड़ा सा क्रिकेट खेल करके आते हैं। तो क्रिकेट खेलने का भी आपका मन नहीं था, लेकिन आपने सोचा कि कुछ और तो है नहीं करने के लिए, पढ़ाई में भी मन नहीं लग रहा है, है ना, घर पे भी सबसे जो है ना झगड़ा हो गया, तो अब क्या करें, चलो घर से बाहर निकल जाते हैं। और आप गए हो और मात्र आपने आधा घंटा क्रिकेट खेला है। जब आप क्रिकेट खेल करके वापस आए तो आप पता नहीं क्यों अचानक से एनर्जेटिक फील करने लगे, आपका मूड अपने आप हैप्पी हो गया।
I hope कि आपने कभी ना कभी ये चीज़ अपने लाइफ में एक्सपीरियंस करी हो कि दिन भर बहुत बेकार गया, बहुत लो हम फील कर रहे हैं कि बिल्कुल भी एनर्जी नहीं है, किसी काम में मन नहीं लग रहा है, लेकिन कहीं से भी आपने क्या करा है, पंद्रह मिनट के लिए, आधे घंटे के लिए छोटी सी एक्सरसाइज कर ली है, डांस ही कर लिया या क्रिकेट खेल लिया या बैडमिंटन खेल लिया, अचानक से जो है ना एक एनर्जी का लेवल जो है हमारी बॉडी के अंदर इंक्रीज्ड आपको एक्सपीरियंस होता है कि हाँ जो एनर्जी है ना वो बढ़ गई। अभी तक मूड अच्छा नहीं था लेकिन अब मूड जो है वो अच्छा हो गया। मम्मा को भी जो है ना जाकर के सॉरी बोल दे कि हाँ मम्मा सॉरी, गलती मेरी थी। छोटे भाई को भी जो है ना जाकर के पुचकार दे कि हाँ भाई अब से ऐसा मार पिटाई नहीं होगी, है ना। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जब हम एक्सरसाइज करते हैं थोड़ी बहुत भी, तो हमारे जो हैप्पी हार्मोन्स हैं बॉडी के वो जो हैं रिलीज हो जाते हैं। और ये जो हैप्पी हार्मोन्स हैं बेसिकली क्या करते हैं, एक पॉजिटिविटी को प्रमोट करते हैं, हमारे अंदर एक पॉजिटिव पॉजिटिविटी को जो है ना वो डेवलप करवाते हैं। पॉजिटिव फीलिंग्स आती हैं, जैसे कि हैप्पीनेस, कॉन्फिडेंस आता है कि कई बार ऐसा भी तो होता है ना कि एग्जाम में, एग्जाम कल है, पेपर कल है और एक दिन पहले तक हमने बहुत पढ़ाई करी, सीरियसली बहुत पढ़ाई करी, लेकिन जैसे जैसे जो है ना रात होने लगती है और अगले मॉर्निंग पेपर होता है, तो रात में ना हम इतने डरने लगते हैं कि यार पढ़ तो लिया है लेकिन पता नहीं क्यों फिर भी डर लग रहा है, कॉन्फिडेंस ही नहीं है जो पढ़ाई करी है हमने, अपनी जो प्रिपरेशन है उस पर हम हमको क्या नहीं है, कॉन्फिडेंस नहीं है। तो ये जो कॉन्फिडेंस लेवल आपका डाउन हो रहा है ना, इसको ऊपर करना है। अब ऊपर करने के लिए कोई दवाई तो होती नहीं है, है ना। हमको नशेड़ी, हमको ड्रग एडिक्ट्स नहीं बनना है कि हमने क्या करा है, ड्रग ही जो ना जाके सूंघ लिया है, वो हमें नहीं करना है ना। इसकी कोई डॉक्टर जो है ना मेडिसिन प्रिस्क्राइब करता है कि बेटा ये खा लेना, खाने के बाद तो आपका जो कॉन्फिडेंस है वो बढ़ जाएगा। कॉन्फिडेंस हमको बढ़ाना है नेचुरली हम कैसे बढ़ा सकते हैं, हैप्पी हार्मोन्स को इंड्यूस करके कि हैप्पी हार्मोन्स आ जाओ जल्दी से और हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ा दो। तो कैसे? सिंपल जो है ना वॉक कराओ कि आपने इतनी पढ़ाई कर ली है, अगले दिन आपका क्या है, पेपर है, तो वॉक करके आओ जाओ। अब वॉक करने के लिए ज़रूरी नहीं है कि आप किसी गार्डन, किसी पार्क ही जाओ, घर में टेरेस होती है, है ना, छत होती है, वहाँ की दो दिन चक्कर काट लो, तो क्या होगा, आप बोल सकते हो कि आपकी वही छोटी सी एक्सरसाइज हो जाएगी और हैप्पी हार्मोन्स जो है ना रिलीज हो जाएंगे। हैप्पी हार्मोन्स से बेसिकली क्या होगा, एक पॉजिटिव फीलिंग आएगी आपके अंदर, आप खुश हो जाओगे, कॉन्फिडेंस लेवल जो है ना आपका बढ़ जाएगा। तो अभी तक दस मिनट पहले तक जो आपको डर लग रहा था एग्जाम को लेकर के, एक्सरसाइज के बाद, सिंपल वॉक के बाद आपको वो डर लगना बंद हो जाएगा, है ना। प्लस एक्सरसाइज से होता क्या है ना कि हम खूब जोर जोर से सांस लेते हैं। आप छोटी सी कोई भी एक्सरसाइज कर लो, सपोज साइकिलिंग ही कर लो या दौड़ लो पाँच मिनट के लिए, आप ये ऑब्जर्व करोगे कि आप बहुत ही तेज़ी के साथ ब्रीथ कर रहे हो, बहुत तेज़ी के साथ सांस ले रहे हो, छोड़ रहे हो। तो होता क्या है, जब हम स्ट्रॉन्ग ब्रीदिंग करते हैं, खूब सारी ऑक्सीजन हम इनहेल करते हैं, और हमारे बॉडी के सेल्स क्या होते हैं, भूखे होते हैं ऑक्सीजन के। तो बॉडी के हर एक सेल को ऑक्सीजन चाहिए होती है। तो जितने ज़ोर से आप रेस्पिरेशन करते हो, जितने ज़ोर से आप ब्रीदिंग करते हो, उतनी सारी आप ऑक्सीजन जो है अंदर लेते हो लंग्स में, और लंग्स से क्या होता है, हर एक सेल तक, बॉडी के सेल तक ऑक्सीजन पहुंचती है। इनफैक्ट जो हमारे ब्रेन के सेल्स हैं, जो हमारे डब्बे के सेल्स हैं, उन सेल्स को भी क्या चाहिए है, ऑक्सीजन चाहिए है। तो जितने ज़ोर से आप सांस लोगे उतने ज़ोर से जो है ना ऑक्सीजन जाएगी अंदर, उतने ज़ोर से क्या होगी, ऑक्सीजन ब्रेन के सेल्स तक पहुंचेगी और ब्रेन के सेल्स क्या होंगे, ब्रेन के सेल्स की भी दिमाग की बत्ती जल जाएगी। और अगर ब्रेन के सेल्स की दिमाग की बत्ती जली तो पूरा जो ब्रेन है, अरे वो भी तो जगमगा उठेगा कि नहीं उठेगा। तो इसीलिए एक्सरसाइज के दो फायदे होते हैं। एक तो ऑक्सीजन जो है तेजी के साथ ब्रेन सेल्स तक पहुंचता है, जिसके कारण ब्रेन सेल्स एक्टिवेट हो जाते हैं, आपका ब्रेन एक्टिवेट हो जाता है। प्लस हैप्पी हार्मोन्स रिलीज होते हैं, जिससे कि एक एक्साइटमेंट, एक पॉजिटिविटी, एक कॉन्फिडेंस जो है ना बूस्ट होता है। They give you relief from mood swings, anxiety, depression, insomnia, stress, restlessness, etcetera. In short, these happy hormones make you happy. ठीक है, और अगर आप हैप्पी हैं, आपका ब्रेन हैप्पी है, तो फिर आंसर्स कैसे नहीं याद होंगे भाई, बिल्कुल होंगे। अब एक्सरसाइज कैसी करनी है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। ये नहीं कि जिम में जाकर के टाइम वेस्ट कर रहे हैं, सिंपल वॉक हो सकती है, सिंपल साइकिलिंग हो सकती है 10 से 15 मिनट के लिए। आप कितना भी बिजी क्यों ना हो, एग्जाम टाइम में भी, अगले दिन एग्जाम ही क्यों ना हो सुबह मॉर्निंग में, लेकिन रात में अगर आप थोड़ी सी एक्सरसाइज कर लो, वॉक कर लो 15 मिनट के लिए, साइकिलिंग कर लो 15 मिनट के लिए, मोर देन इनफ है। कोई ज़रूरत नहीं है टाइम पास करने की, टाइम वेस्ट करने की। ठीक है, ओके। तो एक्सरसाइज भी क्या करनी है वो भी मैं आपको बता चुकी हूँ। इसके अलावा स्किपिंग, रस्सी कूदना, वो लड़कियों के लिए एटलीस्ट बेस्ट एक्सरसाइज होती है, है ना। और देखो कई बार जो ना बच्चे पढ़ते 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 मतलब बैठे रहते हैं, अब कोई चल फिर के तो दौड़ के तो पढ़ाई करता नहीं है, बैठे बैठे क्या होता है ना वजन भी बढ़ने लगता है, तो वजन को भी कंट्रोल करने के लिए थोड़ी बहुत एक्सरसाइज ज़रूरी है। फिर इसके बाद में थर्ड स्टेप क्या होगी, try to avoid late night study. एक बहुत ही पॉपुलर आप बोल सकते हो कि फ्रेज है, सेइंग है, early to bed and early to rise makes a man healthy, wealthy and wise. ये बचपन में हम सबने पढ़ा है कि हाँ सुबह जल्दी सो करके उठो, रात में जल्दी जो है ना बिस्तर में जाकर के सो जाओ, इससे क्या होता है कि हम हेल्दी रहते हैं, हम बुद्धिमान बने रहते हैं। लेकिन बचपन में पढ़ते हैं और पढ़ करके भूल जाते हैं, कभी भी इस चीज़ को अप्लाई करने की कोशिश नहीं करते। क्यों? क्योंकि जैसे जैसे हम बड़े होते जाते हैं वैसे वैसे हमको लगता है कि हम जो ट्रेंड चल रहा है उसको उसको फॉलो करें कि भाई रात में जगने का ट्रेंड होता है। हमारे जितने भी दोस्त हैं ना वो सारे के सारे लेट नाइट स्टडी करते हैं, वो भी ग्रुप स्टडी करते हैं। तो मैं भी क्या करूँगा, मैं भले ही ग्रुप स्टडी नहीं कर सकता लेकिन मैं लेट नाइट स्टडी तो करूँगा ही करूँगा, रात में पढ़ूंगा। दिन भर मस्त टाइम पास किया है, पढ़ने के लिए कब बैठूंगा, रात में बैठूंगा।
और माँ बाप भी मना नहीं करते। क्यों? क्योंकि भाई आपके पेरेंट्स तो यही चाहते हैं ना कि आप पढ़ाई करो। अब दिन में नहीं कर रहे हो, रात में कर रहे हो, तो मम्मी पापा को भी लगेगा चलो ठीक है, कम से कम पढ़ तो रहा है, कभी भी पढ़े, मना नहीं करते हैं। हालांकि उनको पता है कि रात में पढ़ना सही नहीं है, लेकिन वो आपको मना नहीं करते। क्यों? क्योंकि उनको पता है कि अगर आपको रात में पढ़ने से मना कर दिया, सुबह पढ़ते नहीं हो, दिन में पढ़ते नहीं हो, तो फिर पढ़ाई तो हो ही नहीं पाएगी ना, तो चलो ठीक है, जब पढ़ो तभी अच्छा, पढ़ते रहो पढ़ते रहो पढ़ते रहो। तो रात भर, अगले दिन एग्जाम है, अगले दिन एग्जाम है और रात भर क्या करा है, उल्लू की तरह जग करके पढ़ाई करी है, और साथ में क्या है, कॉफ़ी भी है, दो कॉफ़ी तीन कॉफ़ी, धड़ाधड़ क्या है, कॉफ़ी कॉफ़ी पीते जा रहे हैं। तो अगले दिन एग्जाम है और रात भर क्या करा है, उल्लू के समान जग करके पढ़ाई करी है, और अगले दिन ऐसा मुंह बना करके एग्जाम देने चले जाते हैं। तो आप खुद ही बताओ कि ऑलरेडी जब आपका ब्रेन थका हुआ है, उस समय आप उसको बोल रहे हो कि ना पढ़ाई करो पढ़ाई करो पढ़ाई करो, तो क्या जो दिमाग है वो उन सभी चीज़ों को रिटेन कर पाएगा क्या? एब्सोल्युटली not. पढ़ाई तो आपने कर ली है कॉफ़ी के दम पर, लेकिन एग्जाम में ऐसी शक्ल बना करके, ऐसी हालत में क्या लिखने जा, क्या लिखने वाले हो, क्या लिख पाओगे, किसी को नहीं पता, आपको खुद भी नहीं पता कि क्या होने वाला है। इसका रीज़न मैं आपको देती हूँ। एक स्टडी हुई, स्टडी हुई जिससे कि साइंटिस्ट ने, डॉक्टर्स ने ये कंक्लूजन निकाला कि एक ना नेचुरल रिदम होता है, उस नेचुरल रिदम के अकॉर्डिंग सुबह जो है मॉर्निंग में ब्रेन की जो एफिशिएंसी होती है, ब्रेन की जो फंक्शनिंग होती है, वो पीक पर होती है। एक स्टडी हुई जिसमें कि साइंटिस्ट ने, डॉक्टर्स ने एक कंक्लूजन निकाला कि मॉर्निंग में सुबह सुबह ब्रेन की जो एफिशिएंसी है, परफॉर्म करने की जो आप बोल सकते हो कि एबिलिटी है, वो सबसे ज़्यादा होती है। और जैसे जैसे दिन आगे बढ़ता है, जैसे जैसे दिन आगे बढ़ता है, ब्रेन की जो परफॉर्मेंस है वो कम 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 होती जाती है। अब अगर आप रात में, अगर आप सुबह पढ़ने बैठते हो, सुबह पढ़ने बैठते हो तो उस समय क्या है, ब्रेन की परफॉर्मेंस आप बोल सकते हो कि आ, सबसे बढ़िया है, ब्रेन की जो एफिशिएंसी है वो अभी पीक पर है। तो सुबह सुबह जो भी दिमाग में डालने की कोशिश करोगे, मतलब सुबह सुबह ना ब्रेन बिल्कुल एक्टिवेटेड मोड पर है कि हाँ ले आओ आंसर्स, मैं जो है अपने अंदर डाल लूंगा और मैं इसको रिटेन भी रखूंगा। क्यों? ब्रेन एक्टिव है ना, तो ब्रेन बोलेगा ले आओ ले आओ, जितने आंसर्स लाना चाहते हो उतने आंसर्स ले आओ। तो अगर तो आपने सुबह पढ़ाई कर ली तो तो वो चीज़ याद रहेगी, लेकिन जैसे जैसे दिन आगे बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा, इतना बड़ा कि क्या हो गई, रात हो गई। रात में ब्रेन की एफिशिएंसी क्या है, सबसे कम है, उसकी परफॉर्मेंस सबसे कम है।
अब ब्रेन ऐसे सो रहा हो रहा है, है ना, सो रहा है। अब आपने बोला कि ओ भाई साहब अगले दिन एग्जाम है, पढ़ो, आंसर्स डालो अपने अंदर, तो ब्रेन बोलेगा कि क्या है यार, जब सुबह मैंने बोला था कि आंसर दे दो मुझे, मेरे अंदर एनर्जी है, मैं उस आंसर को जो है ना रिटेन रख सकता हूँ, तब तो दिया नहीं। अब जब मेरे को नींद आ रही, जब मैं थका हुआ हूँ, तो फालतू में क्या कर रहे हैं, पोक कर करके कर करके आंसर जो है डालने की कोशिश कर रहे हैं। अब आप खुद ही समझ लो कि जिस समय, दिन के जिस समय ब्रेन की एफिशिएंसी सबसे कम है, ब्रेन की परफॉर्मेंस सबसे कम है, उस समय पढ़ने बैठे हैं तो क्या ही याद रह जाएगा भाई। और फिर हम क्या करते हैं, कोसते हैं अपने ही दिमाग को कि क्या तो दिमाग पाया है, क्या तो अकल है, बिल्कुल भी चलती नहीं है। जो आंसर याद करते हैं वो रहता ही नहीं है। ब्रेन की गलती नहीं है, आपकी गलती है, क्योंकि आप अपनी नेचुरल रिदम के साथ क्या कर रहे हो, खिलवाड़ कर रहे हो। ये तो कुछ ऐसा हो गया कि आ, पानी है नहीं, लेकिन हम फिर भी क्या कर रहे हैं, हाथ पांव चला रहे हैं इस कोशिश में कि हम तैर जाएंगे, हम स्विमिंग कर लेंगे। अरे स्विमिंग के लिए पानी तो होना चाहिए, वरना हालत ऐसी होगी। हाथ पांव चला रहे हैं, ये कोशिश कर रहे हैं कि स्विमिंग हो जाए, स्विमिंग हो जाए तो हम यहाँ से वहाँ पहुँच जाए, आगे पहुँच जाए, लेकिन जब पानी नहीं है तो काहे की स्विमिंग, कितना भी हाथ पांव चला लोगे आगे नहीं बढ़ पाओगे। तो यहाँ पर भी ऐसे ही होता है कि ब्रेन की एफिशिएंसी जिस, जिन घंटों में सबसे ज़्यादा होती है, जिस समय दिन के समय में जब सबसे ज़्यादा होती है, उस समय हम पढ़ते नहीं हैं। लेट नाइट स्टडी को एक ट्रेंड बता करके कि late night study is so cool बना करके हम क्या करते हैं, रात में पढ़ने बैठते हैं, जिस समय ब्रेन की एफिशिएंसी सबसे कम होती है, लीस्ट होती है। तो, तो ऐसे ही हुआ ना कि ये, ये हरकत करना, इससे क्या ही आपको फ़ायदा मिलने वाला है। So performance for learning and memory is higher during the morning and day, not late at night. As the day progresses into the night, the brain's performance significantly decreases. जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेगा, ब्रेन की जो परफॉर्मेंस है वो कम होती जाएगी। So by studying all night, you are essentially swimming upstream and fighting against your body's natural rhythm. जो हमारे बॉडी की नेचुरल रिदम है उसी के अगेंस्ट हम जा रहे हैं। Study in the morning for better retention. Study करो सुबह सुबह तो जो रिटेंशन है वो क्या होगा, बेटर होगा। एंड फाइनली एक ऐसी स्टेप जिसका आप सभी को इंतजार था, क्या कि मैम क्या खाएं, क्या खा लें ना, हमको नींद से मतलब है। देखो हम, आपने बोल दिया है कि प्रॉपर नींद होनी चाहिए, लेकिन हम लेंगे नहीं, क्यों, हम अपनी सुनेंगे। आपने बोल दिया कि एक्सरसाइज करो, लेकिन हम एक्सरसाइज नहीं करेंगे। गेम्स खेल सकते हैं, कैसे, फ्री फायर खेल सकते हैं, लेकिन उठ करके चलेंगे नहीं, ना दौड़ेंगे, ना साइकिलिंग करेंगे, कुछ नहीं करेंगे। क्यों, अपनी मर्जी के मालिक हैं। लेट नाइट स्टडी ही करेंगे क्योंकि हमें करना अच्छा लगता है, डिस्टर्बेंस कम होता है। लेकिन आप हमको ये बता दो, सारी बातें हम अपनी मर्जी के करेंगे, लेकिन एक बात हमको बता दो कि क्या खा लें, क्या खा लें, क्या खा लें कि जिससे क्या हो, इंप्रूव हो जाए मेमोरी। चलो देखते हैं इंप्रूव कैसे करना है मेमोरी को, खा करके, क्या खा करके? सबसे पहले अब ये मत सोचना कि मैं आपको डाइट चार्ट देने वाली हूँ, क्योंकि मैं डाइटिशियन हूँ प्रोफेशन में, तो मैं आपको क्या करूँगी, डाइट चार्ट दूंगी। देखो ऐसा है कि अगर मैंने अभी आपको डाइट चार्ट दे भी दिया ना, तो आप बोलोगे कि मैम हम अपनी डाइट को चेक करें या पढ़ें, दोनों चीज़ें एक साथ नहीं हो सकती हैं। एक चीज़ बताओ, सुनो यहाँ पे से नो टू, मैं आपको बस इतना बता रही हूँ कि आपको क्या खाना चाहिए, क्या नहीं बताना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, है ना, इससे आप ही को फायदा मिलेगा। देखो यहाँ पे से नो टू, किसको ना बोलो, जंक फूड को। अब जंक फूड क्या होते हैं, प्रोसेस्ड फूड और जो रेस्टोरेंट के जो फूड होते हैं वो, जिसमें कि आपके बर्गर, पिज्ज़ा, नूडल्स वगैरह आते हैं, मैगी आती है कि भाई लेट नाइट स्टडी, ओहो लेट नाइट स्टडी करनी है तो रात में जो है ना भूख लग रही है, मम्मा ने बोला कि बेटा रात में पढ़ाई करता है तो जो है ना मैं एक पराठा या रोटी वगैरह बना करके रख दूँ, तो आपने बोला नो मॉम मैं मैगी खाऊंगा या मैं मैगी खाऊंगी। लड़कियाँ भी कम नहीं होती हैं। तो आपने जो है ना बोला कि नहीं मम्मा आप तो रहने दो, मैं तो मैगी खाऊंगा, मैगी खाऊंगी। खा लो मैगी, कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन मैगी में जो ट्रांस फैट है, देखो फैट दो तरह के होते हैं, सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड, है ना। जो आप बोल सकते हो कि जब अनसैचुरेटेड फैट सैचुरेटेड फैट में कन्वर्ट होता है, फैट दो तरह के हैं, अनसैचुरेटेड एंड सैचुरेटेड। जब अनसैचुरेटेड फैट सैचुरेटेड फैट में कन्वर्ट होता है तो क्या बनता है, ट्रांस फैट। अब आप बोलोगे कि मैम कैसे अनसैचुरेटेड सैचुरेटेड में कन्वर्ट हो रहा है? कभी हलवाई को आ, समोसे तलते हुए देखा है? समोसे वो तलेगा सौ, लेकिन अपनी कढ़ाई में 200 समोसे तलने के लिए तेल लेकर के बैठा रहता है। अब 100 समोसे उसने तल दिए, उसका काम हो गया, लेकिन जो तेल है कढ़ाई में वो भी बचा ही हुआ है। क्या होगा, वो उस तेल को फेंक तो देगा नहीं, वो क्या करते हैं, अगले दिन उसी तेल को फिर से गर्म किया और फिर क्या करे, सौ तेल तल दिए, सौ जो समोसे हैं वो तल दिए, फिर भी तेल बच गया। तो उसके भी अगले दिन क्या करा, उसी तेल को फिर से क्या करा, गर्म कर दिया। जो बार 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 तेल गर्म हो रहा है ना, इसी से क्या हो रहा है, सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड के बीच में कन्वर्जन हो रही है, और इसी कन्वर्जन में बन रहा है क्या, ट्रांस फैट। और ये ट्रांस फैट क्या करता है, एक स्टडी के हिसाब से जो ट्रांस फैट है ना वो ब्रेन को श्रिंक करता है। मतलब जिस डब्बे में आप सामान रखना चाह रहे हो वो डब्बा छोटा होता जा रहा है, तो सामान कम बनेगा ना, जाहिर सी बात है। डब्बा इतना बड़ा तो सामान बहुत सारा, डब्बा इतना छोटा तो सामान छोटा, कम, है ना। तो एक स्टडी के हिसाब से जो ट्रांस फैट है वो बेसिकली हमारे ब्रेन को श्रिंक करता है। अब अगर ब्रेन ही श्रिंक हो रहा है तो जो आप लर्न करना चाहते हो वो भी तो कम होगा, तो जाहिर सी बात है जो याददाश्त है वो अच्छी तो होगी नहीं, खराब ही होती जाएगी उल्टा। इसके अलावा शुगरी फ्रूट्स या शुगरी फूड या ड्रिंक्स, जैसे कि cold drinks, packed fruit juices. कहने को सबसे बकवास कोई आ, पीने की चीज़ होती है हेल्थ के नाम पर, तो वो होती है पैक्ड फ्रूट जूसेस। कि कहने को तो हमने क्या करा है, जूस पिया है, लेकिन उस जूस में मैं आपको बताती हूँ कि जितने भी टेट्रा पैक वाले जूसेस आते हैं ना, उनमें जूस के नाम पर कुछ नहीं रहता, उनमें सिर्फ कलर होता है, उनमें सिर्फ प्रिजर्वेटिव्स होते हैं, एडिटिव्स होते हैं, फ्लेवरिंग एजेंट होते हैं, अगेन केमिकल्स, और आप बोल सकते हो कि खुशबू के लिए कि अगर आपने ऑरेंज जूस खोला है तो आपको संतरे की खुशबू आनी चाहिए, उसके लिए उसमें संतरे का एसेंस डाल देते हैं। संतरे का जूस आपने खोला है तो उसमें ऑरेंज कलर आना चाहिए, इसलिए कलर डाल देते हैं। बाकी संतरे का कोई नामो निशान नहीं होता है उस ऑरेंज पैक्ड जूस में। तो अगर आप सोचते हो कि अरे वाह हमने तो हेल्दी चीज़ पी है, कुछ हेल्दी नहीं है, सिर्फ शक्कर खाई है और कुछ नहीं करा है। तो packed fruit juices, packed milk shakes, cookies, dried fruits, donuts, candy, spice, इन सब में जो है ना छुपी हुई रहती है शक्कर। अब आप बोलोगे कि मैम शक्कर से क्या दुश्मनी है आपकी? कोई दुश्मनी नहीं है। बेसिकली होता क्या है ना कि जितनी भी ये शुगरी फूड आइटम्स होते हैं ना, इनमें आप बोल सकते हो कि सिंपल कार्ब होते हैं। अब आप बोलोगे कि मैम कार्ब तो एनर्जी के सोर्स होते हैं, तो अगर इनको हमने खाया भी तो हमें एनर्जी तो मिलेगी। हाँ मिलेगी, लेकिन ये होते हैं सिंपल कार्ब जिनको हमारी बॉडी को तोड़ने में ज़रा भी एनर्जी नहीं लगती है। फटाफट से इनको तोड़ा जाएगा और फटाफट से एनर्जी जो है रिलीज करी जाएगी। तो जैसे ही आप खाओगे, सपोज आपने क्या करा है, फ्रूट जूस पी लिया है, तो पीने के बाद आपको लगेगा कि अरे वाह क्या एनर्जी आई है। लेकिन जैसे ही वो एनर्जी उठी थी ना, बेसिकली आपको ना यहाँ पर शुगर की एक पीक मिलती है कि एक पीक आपको मिली थी शुगर की, जिस समय मिली उस समय आप बहुत ही एनर्जेटिक फील कर रहे थे, लेकिन जैसे ही ये पीक बनी है ना वैसे ये नीचे भी गिर जाएगी। इसका मतलब क्या, भूख लग रही थी, आपने उठा ली क्या दो कुकीज और आपने उठा लिया क्या एक वो क्या बोलते हैं उसको फ्रूट जूस का डब्बा, पी लिया। जैसे ही पिया तो बॉडी के अंदर क्या हुआ, एक शुगर की पीक मिली, और जैसे ही पीक मिली तो उस समय आपको अच्छा लगा कि हाँ पेट भर गया, एनर्जी आ गई। लेकिन जैसे वो पीक ऊपर उठी थी ब्लड में, वैसे ही वो पीक नीचे भी गिर गई। इसका मतलब क्या कि आधे घंटे बाद आपको लगेगा कि फिर से हमको थकान लग रही है, फिर से भूख लग रही है। तो क्या खाते ही जाओगे या पढ़ाई भी करोगे? देखो बार बार भूख लग रही है, कभी आप हर आधे घंटे में आपको भूख लगती है, हर आधे घंटे में आपको लगता है कि हम कुछ खा लें, है ना, हर आधे घंटे में आपको लगता है कि अब तो बिल्कुल एनर्जी नहीं बची, तो इससे होगा क्या, कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाओगे ना। हर आधे घंटे में अगर खाने पीने का सेशन चलता रहा तो बस फूल के मोटे होंगे ना, पढ़ाई कुछ ना हो पाएगी। इसके अलावा जो ड्राइड फ्रूट्स होते हैं, ड्राई फ्रूट्स नहीं ड्राइड फ्रूट्स होता है ना, कीवी को सुखा करके सूखी हुई कीवी, उसमें सिर्फ शक्कर होती है, कुछ नहीं होता उसमें। और इसके अलावा fried food, French fries, samosa, kachori, chips, plus excess caffeine, मतलब कि कॉफ़ी। डेफिनेटली कॉफ़ी पीने से नींद जो है ना नहीं आती है, आप एक्टिव हो जाते हो। तो कॉफ़ी का सही इस्तेमाल करो ना, सुबह उठो जल्दी और सुबह पी लो कॉफ़ी, तो कॉफ़ी भी पी पाओगे और कॉफ़ी की जो आप बोल सकते हो कि जो एनर्जी है वो भी आपको मिलेगी, तो आप सुबह दिन तक जो है ना एनर्जेटिक फील करोगे। ये सब चीज़ें जो कि नहीं खानी चाहिए। अब आप बोलोगे कि मैम आपने तो सब कुछ छीन लिया हमसे, तो फिर खाएं क्या?
खाना ये है, vegetables, green leafy vegetables, fruits, nuts, milk, curd, butter milk, paneer, whole grains. जैसे कि मैंने आपको बता, बताया कि जो शुगरी फूड होते हैं उनमें सिंपल कार्ब होते हैं, जिनको कि हमारी बॉडी में डाइजेस्ट होने में ज़्यादा समय लगता नहीं है। जैसे ही हमारी बॉडी में गए, फटाफट ने क्या करा है, बॉडी के डाइजेस्टिव सिस्टम ने इनको तोड़ा है, तोड़ करके एनर्जी निकाली है, तोड़ करके एनर्जी निकाली है। और ये जो एनर्जी है बेसिकली देखो, सिंपल जो सिंपल कार्ब होते हैं या कोई भी कार्ब है, जब वो टूटता है तो वो ग्लूकोज में, शक्कर में ही टूटता है, है ना। इसीलिए आपको क्या मिलती है, एक शुगर पीक मिलती है, क्योंकि सिंपल कार्ब है तो फटाफट से तोड़ा, फटाफट से एनर्जी बनी, फटाफट से जो है ना शुगर मिली, फटाफट से जो है ग्लूकोज बना, तो क्या मिल गई, एक शुगर की पीक मिल गई। लेकिन ये शुगर की पीक जैसे बनी थी ना जल्दी जल्दी, वैसे ही नीचे भी गिर जाती है। लेकिन जब हम बात करते हैं कि इसकी होल ग्रेन्स की, अनाज की, ओट्स और गेहूं और ये और वो, इनमें क्या होता है ना, कॉम्प्लेक्स कार्ब होते हैं। तो जब ये हमारी बॉडी में जाते हैं तो इनको तोड़ने में, इनसे एनर्जी निकालने में समय लगता है। तो क्या होता है ना, धीरे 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 करके एनर्जी रिलीज होती है। तो अगर आपने दो रोटी चावल वगैरह सब खाया, दलिया खाया है, तो आप चार घंटे तक एनर्जेटिक फील करोगे। अगर आपने दो कुकीज़ और मैगी खा ली है और फ्रूट जूस पिया है ना, तो सिर्फ एक घंटे तक, मैक्स एक घंटे तो भी मैक्सिमम है, आधे घंटे के अंदर फिर से भूख लगाएगी और फिर से आपको लगेगा कि एनर्जी तो है ही नहीं बॉडी में। इसके अलावा सैलेड खाओ, खूब सारा पानी पियो, खूब सारा पानी पियो, क्योंकि जितना पानी पियोगे उतना पहुंचेगा क्या ऑक्सीजन, और जितना पहुंचेगा ऑक्सीजन उतना अच्छा होगा क्या हमारा ब्रेन। तो घर का खाना इज द बेस्ट, ये कंक्लूजन निकलता है, स्पेशली एग्जाम टाइम में, ठीक है ना। एग्जाम टाइम में घर का खाना खाओ, वो आपके लिए सबसे बढ़िया है। इसका ये भी फ़ायदा होता है कि भाई कई बार जो है ना हमें नहीं पता होता कि जो खाना हमने बाहर से मंगाया है वो हाइजीन से बना है या नहीं बना है। कई बार जो है ना उसमें पैथोजेंस वगैरह प्रेजेंट होते हैं, तो हमने वो खाना खा लिया तो पता चला फूड पॉइजनिंग हो गई। अब फूड पॉइजनिंग हो गई, बीमार हो गए, अब बीमार हो गए तो पढ़े कैसे? तो सीधी सी बात है, एग्जाम टाइम में आपको अपने आप को हेल्दी रखना है। तो हेल्दी कैसे रखना है, जो टिप्स मैंने आपको बताए हैं, उन जो टिप्स मैंने आपको बताए हैं, जो स्टेप्स मैंने आपके साथ शेयर करे हैं, अगर आप उन स्टेप्स को सिंसियरली फॉलो करते हो तो आपकी याददाश्त को बेहतर होने से कोई नहीं रोक सकता। अच्छा खाओ, हेल्दी खाओ, बाहर का मत खाओ, घर का खाना खाओ, घर पे जो बनता है वो खा लो, हरी सब्जियां, फल सब्जियां, है ना, सब कुछ खाओ। इसके अलावा नींद पूरी पूरी लो, क्योंकि जब नींद पूरी होगी तो ब्रेन हेल्दी रहेगा। सुबह उठ के पढ़ने की कोशिश करो, क्योंकि सुबह दिमाग की जो एफिशिएंसी है, जो उसकी ताकत है, वो सबसे ज़्यादा होती है। और अगर ताकत ज़्यादा है ब्रेन की तो ब्रेन सबसे ज़्यादा उस समय याद रख सकता है।
रात में एफिशिएंसी कम हो जाती है, तो आप रात में जितना भी पढ़ने की कोशिश करोगे ना, वो सब थोड़ा सा वेस्ट ही जाएगा। इसके अलावा आप बोल सकते हो कि थोड़ी बहुत एक्सरसाइज करो। एक्सरसाइज से हैप्पी हार्मोन्स रिलीज होंगे तो एनजाइटी, डिप्रेशन, इन सबसे आप दूर रहोगे और फोकस कर पाओगे अपनी पढ़ाई पर। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि इन सभी स्टेप्स को अगर आप फॉलो करोगे, पहली बात तो समझ में आई होंगी ये स्टेप्स, और अगर आप इनको फॉलो करते हो तो आपको इनसे फ़ायदा मिलेगा। तो आज के सेशन के लिए बस इतना ही, और आप विजिट कर सकते हैं हमारी official website magnet brains dot com. Till then, keep learning with Magnet Brains. Thank you for watching.